नमस्कार, हेल्टेप सेनल में आपका स्वागत है दोस्तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे वीडियो, कुछ ऐसी जानकारी लेकर आते हैं लेकिन किसके साथ क्या खाना है, इसका ज़रा भी ध्या नहीं रखते हैं फल, धई, दूद, धई, सलाद, डाले और मीट, हेल्दी फूर्ट तो है ही लेकिन पोशन तब ही मिलता है जब आप इने सही कॉंट्रिशन के साथ खाते हैं दरसल हमसे एक सही पॉस्ट्रिक चीज़े खाते हैं लेकिन कुछ चीजों को एक साथ खाने से आपका शरीक को फाइदों की बजाये नुकसान मिल सकता है आरवेदिक में सही कॉंबिनेशन वाले खारे पर शोर किया जाता है आरवेदिक के मताबिक अलग-अलग तापमान की चीजों को एक साथ नहीं खाना चाहिए यानि कि जिसका तापमान बहुत थंडा या गर्म हो स्वाद मीटा हो और नमकीन हो गुनहलका और भारी हो और तासीत थंदी और गर्म हो अलग अलग हो तो यहां एक साथ यह चीज़े नहीं लिने चाहिएं यह पर खाने पीने की कुछ ऐसी ही चीज़ों के बारे में हम आपको बता रहे हैं जिन्हें एक साथ खाने की मनाय ही है सबसे बहले देखते हैं कि धई के साथ आपको क्या-क्या नहीं खाना है दई के साथ आपको आम तोर पर खटे फल नहीं खाने चाहिए दरसल दई और फलो में लग-लग इंजाइम्स होते हैं इस कारण यह बच नहीं पाते हैं इसलिए दोनों को साथ लेनी के सला नहीं दी जाती है दई की तासिर बहुत थंडी होती है ठंडी चीजों के साथ खटी चीज़े नहीं लेनी चाहिए मचली की तासिर काफी गर्म होती है इसलिए उसे दई के साथ नहीं खाना चाहिए आरवेदी के मताबिक पराठे या तली भुनी चीजों के साथ दई नहीं खानी चाहिए उसके साथ तली भूनी चीजों को खाने से रियाक्शन हो सकता है। दूद के साथ नमकिन चीजों को नहीं खाना चाहिए। दूद वाले चाय के साथ कोई भी नमकिन चीज नहीं खानी चाहिए। नमा के मिलने से मिल्क प्रोटीन जम जाता है और उसके पोशन में खमी आ जात बचना चाहिए इसको एक साथ खाने से डाइजेशन में प्रॉब्लम होती है चलिए अगली चीज देखते हैं कि अगली चीज क्या है संत्रा और केला एक साथ नहीं खाना चाहिए क्यों कि खटे फल मीटे फलों से निकलने वाले शुगर में रुखावट पैदा करते हैं जिस और मक्षन एक साथ नहीं खाना चाहिए यह तक पानी में मिला करके यहां तकी पानी में मिलाकर प्पूल कर भी ना बनाएं ऐसा करने से दाईया हो सकता है। 10 जिन तक कांसे के बर्तन में रखे खी को नहीं खाना चाहिए। पीली छथ्री वाले मश्रूम सरसों के तेल में नहीं खाने चाहिए। थंडे पानी के साथ खी, तेल, खरबूजा, अमरूद, खीरा, चामुन और मुंगफली नहीं खाने चाहिए। खीर गरम के अरवेदिक की थियोरी को बहुत जादा नहीं मानता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। लोटेंग एक नए वीडियो के साथ मेरे चैनल को लाइक, सिस्क्राइब, शेयर करना ना भूले और मेरी इस वीडियो को लाइक आप वश्र करें।